दोस्तों बड़ी खबर बड़ी अपडेट आप सभी दिल्ली वासियों के लिए अगर आप दिल्ली में रहते पढ़ते हैं या आपका बच्चा रहता पढ़ता है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपोर्टेंट है इस नए सेस्थन दोजार चौबिस पचिस के ल कौन कौन से डॉकुमेंट की ज़रत पढ़ती है और इसका अमाउंट कितना मिलता है सभी बाते आपके साथ शेयर करेंगे साती जो चेंजर इन्होंने किये हैं वह भी हम पूरे डिटेल के साथ आपकी सामने इस वीडियो के मादिम से रख रहे हैं तो प्लेज वीडियो के स पता ही नहीं चल पाता है और वो इस लाप से बंचित रह जाते हैं तो यह बड़ी आमाउंट अगर सरकार दे रही है तो इसमें आपको पीछे नहीं रहना है तो वीडियो को लाइक भी कर देना एंड मेरे बार में जान लिए मैं हूं आपकी साथ आसे सर लेकर आता हूं आ अगर आप आउट ओदिली से हैं तो प्ली यी आप लेक के लिए नहीं है साथ में जैसे कि सिक्पीं कह नाम है लाडलयों के लिए नहीं हैं सिरप लाडलकियों के लिए हैन के लिए हैं लड przedsiębior साथी हैं यह बच्चे वह इस chip के लिए कुछ सवाल ना पोचा को आपके लिए कि तीन चीज है तीन चार चीज इसमें एक तो हम न्या फों अप्लाई कर्सक्तें पहला आप नया फोर्म भर सकते हैं, दूसरा आप इसे रिन्यू कर सकते हैं, अच्छा नया फोर्म अगर आपने पहले नहीं भरा है, आज तक आपने लाडली योजना का कोई मतलब सुरू नहीं किया है, तो आप पहली बार इस स्कीम का लाव उठाएंगे, मतलब आप इसे फोर्म भरें हैं हमारी लाडले जो पड़ लेखे जाएं तो इससें बेटर क्या है नहीं आप ध्यांत से समझें, जो फॉर्म हैं, वह फॉर्म भरेंए की प्रक्रिया क्या होता है, कि एक तो आप जन्व के समय में बढ़ते हैं, और जन्म के समय में भी दो तरीके से लूता है, appear तो आप आपको बर्थ certificate मिल जाता है तो पहला तो जन्म से ही शुरू हो जाता है दूसरा मेंता दूसरा ऴसका में जाते हैं तो आप लढ़ली योजना का लाब लेने के या तैयार हो जाते हैं तीसरी लाब आ u या तो नया फोम बरते हैं या से रिन्यू करते हैं वो करते हैं च्छटी क्लास में है तो सबसे बहुत जनुआ उसके बाद प्रस्कूर में आपको यह से प्रसेजर करना होता है और अमांट आपको मिल जाता है तो यह तो है प्रसकते हैं अगर नया फोम बर देंगे तो आपको दिक्कत आ जाएगी तो आपको नया फोम बरना है यह रिन्यू करना है वो भी आप जुरूर समझ लें है ना तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताईए पहले तो कि आप नया फोम भरना चाहरे हैं या रिन्यू करना चाहरे हैं तो बहुत सरे सवाल भी मिरे पास आ रहे थे इससर अमांट कितना मिलता है और बैंक कौन सा होना चाहिए यह वी कुछ मिजर है तो आप यह दियान रखे कि आपका रिन्यू है या फर्स्ट टैमा फॉर्म भर रहे हैं इसके लिए आपका बिस्टिक सा डॉकुमेंट चलता है आपका जन्म परमान पत्र होना चाहिए तो यह दिल्ली का होना चाहिए आपको इसका वेनिफिट नहीं मिल पाएगा अगर नहीं है तो आप बना लीजए आपको इसका लाभ मिल जाएगा दूसरी चीज आपको इसमें चाहिए होता है डिल्ली का रिजिदेंस परूप सकता है पच्चे का नाम चाहिए इसकशला होगा और जो भी है बच्चे का नाम होना चाहिए और दिल्ली का नहीं है तो अब आप मारे घर में रहते हैं इतने साल से रहते हैं और इनका यह बच्चा है वह इसे स्कूल में पढ़ता है लेकिन आपको दिक्कत आ सकती है इसलिए आप अपना वैलिड जो है दिल्ली का प्रूफ बनवा लिए साफ ने फोटो चाहिए बच्चे के साथ मंदब ममी पापा के साथ बीजिने बच्चा हो और ये फोटो आपको अपया नहीं कर दिया पहले सकते हैं पहले कि उनों सब्सक्राइब करता है लेकिन facto यह सब्सक्राइब कि चुक्त करते हैं तो ही है वो भिगांग सारे पास सब्सक्राइब आप पूंचते हैं तो फिर आपको इस benefit से बंचित रह सकते हैं लेकिन अगर आप private school में पढ़ रहे हैं AWS कोटे से पढ़ रहे हैं तो आपका easily हो जाएगा क्योंकि AWS basically उन बच्चों के लिए जो गरीब होते हैं या उनकी income कम होती है तो आपको easily private school में भी हो जाएगा सरकारी स्कूल में ये form आपको स्कूलों में मिल जाते हैं आपके जो class teacher हैं वो आपको provide करवा देते हैं और अगर आपने पहले form भरा है तो आपके घर में एक slip आयोगी और उसी slip को लेकर कि आपको स्कूल जाना है आपको कोई नया form भरने के जड़त में आपका renew हो जाता है और बाद में आपको SBI का ही मांगा जाएगा तो इससे बेटर है कि पहले से ही आप SBI का ही account खोलें और SBI में थोड़ा सा यह रहता है कि easily सब कुछ आपको मिल जाता है अचा सका amount की बात करते हैं तो amount में क्या है कि इसका मंतिली किस्त की तरह है sorry मत जैसे किस्त होती है अगर आपने पहली में भरा है पिछाटी में फिर नाइंत में फिर लेवन में फिर तो सिस्टेमेटिक वे में अगर आप करते तो आपको मिलते हैं 95,000 पिचाने भी हजार हो सकता है जब आपकी maturity डेट आए तो सकता आपको यह amount जादा भी मिल जाता है क्योंकि time period के साब से बट ए अगर आपने पहली में नहीं भरा तो आपका उम्हों हो जाएगा कम है अगर आभ चाता है के सिस्टेमेटिक प्रफरली मैं आपको बताहूं कि वही कितने किस्ते ने लिए विडियो लेकर के आजओंगा फिर विडावं सवाल है तो आप मुझे समपर कर सकते हैं वस्थार् झाल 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 झाल